हेलो बच्चों, welcome to learning solutions. आज मैं आपको करवाने जा रहा हूं चार से छह नंबर का एक टॉपिक जो गारंटेड आपको चार से छह नंबर पेपर में दिलवाएगा ही दिलवाएगा। वो है फ्योल के प्रिंसिपल, 14 PRINCIPLES OF FAYOL, जो कि आप लोग याद करने लगते हो। यूजुअली पेपर में जाकर बच्चों को बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है इवन नाम याद करने के अंदर कि हमें किस तरीके से नाम को याद करना है। चैप्टर आप लोगों ने पढ़ रखा होगा लेकिन स्टिल रिकॉल नहीं कर पाते कौन सा पॉइंट हमारे पास कैसे था, क्योंकि हमारे दिमाग में वर्ड ही नहीं आ पाते हैं कि वर्ड क्या है। जिस तरीके से भी आप याद करते हो उसके अंदर कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम आती है। आज मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी बताता हूं दो मिनट के लिए, और फिर आप देखो आपको चौदह के चौदह पॉइंट याद होते हैं या नहीं होते। Okay, let us start. देखते हैं बेटा पॉइंट्स हमारे पास क्या क्या है। पहले मैं आपको एक स्टोरी बताता हूं। मेरे फादर और उनके ब्रदर वगैरह टोटल चार जने हैं जो फैमिली के अंदर थे। उन चारों ने कहीं ना कहीं जॉब ज्वाइन करी, चारों ब्रदर्स ने, मेरे डैडी ने, चाचा जी ने, ताऊ जी ने, और वो सब कहीं पर जॉब कर रहे थे। जॉब करते करते अब हुआ क्या, क्योंकि उन सबके भी बच्चे होने लग पड़े, तीन तीन चार चार बच्चे सभी के थे, फैमिली थोड़ी बड़ी हो रही थी, लेकिन नौकरी करते थे। काफी पुरानी बात है, 1950-60 की। तो उस समय पर जब वो जॉब करते थे उनको बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी फैमिली को चलाने में, पैसों की तंगी के कारण वो गए दादाजी के पास। अब मेरे दादाजी जो थे वो आर्मी से रिटायर्ड थे। डैडी गए उनके पास, कहने पापा एक्चुअली अब फैमिली और ये बड़ी और हम लोग नौकरी करते हैं, तनख्वाह में हमें घर चलाने में बड़ी प्रॉब्लम आती है, क्या करें। दादाजी कहने लगे बेटा नौकरी में कभी भी घर पूरा नहीं होता, तो तुम अपना बिजनेस क्यों नहीं शुरू करते हो। लेकिन बिजनेस शुरू करने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि दादाजी ने कहा नौकरी ना करी जे करी ते ना ना करी, यानी कि नौकरी या तो करना मत और अगर करोगे तो ना नहीं करना। उन्होंने कहा नौ काम नौकरी ते दसवां जी हजूरी, यानी कि नौ काम तो होते हैं नौकरी के और दसवां होता है यस सर यस सर करना। उसकी बजाय तुम सब भाई मिलकर एक बिजनेस शुरू कर सकते हो, मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हूं। पापा कहने लगे उनको, दादाजी को, कि भाई हमें तो बिजनेस करना आता नहीं है, हम लोग तो इतने अच्छे से बिजनेस नहीं कर पाएंगे, आप ही हमें हेल्प करो। दादाजी कहने ठीक है मैं कर तो दूंगा, लेकिन मैं बेटा आर्मी से रिटायर्ड हूं, मुझे एक छोटी सी बात की बड़ी प्रॉब्लम है, मैं ऑर्डर एंड डिसिप्लिन का बंदा हूं, यानी कि मैं हर काम ऑर्डर और डिसिप्लिन में ही कर सकता हूं, उसके बिना मुझसे कोई काम नहीं होता। अगर तुम ऑर्डर एंड डिसिप्लिन को मानते हो तो मैं बिजनेस को शुरू कर लूंगा, लेकिन तुम्हें मेरा साथ देना होगा। चारों भाइयों से बैठ के बात कर लो, दो बातों की तुम मुझे गारंटी दे दो, मैं तुम्हें तीन बातों की गारंटी देता हूं।
कहने, डैडी कहने लगे कि भाई कौन सी दो बातों की गारंटी हम आपको दे दें और कौन सी तीन बातों की आप हमें गारंटी दोगे? तो दादाजी ने कहा, दो बातों की तुम मुझे गारंटी दे दो कि तुम सब मिलकर काम करोगे, यानी तुम सब में टीम स्पिरिट होगी। नंबर टू, तुम सब अपने इंटरेस्ट को भूल के ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट में काम करोगे, यानी कि अपना इंटरेस्ट भूलना है तुम्हें। ऐसा ना हो कि बड़ा भाई बोले कि मैं बड़ा हूं तो मुझे सबसे ज्यादा पैसे मिले या बिजनेस सारा मेरे हाथ में हो, छोटा भाई बोले मैं लाडला हूं मुझे ज्यादा मिले, ऐसा ना हो। तो सबसे पहली बात, तुम्हें दो बातों का ध्यान रखना है। तुम दो बातों की मुझे गारंटी दोगे कि तुम सब मिलकर काम करोगे, टीम स्पिरिट होगी और अपने इंटरेस्ट को भूल के ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट में काम करोगे। फिर मैं तुम्हें तीन बातों की गारंटी दूंगा। वो डैडी ने पूछा कि वो कौन सी तीन बातें हैं जो आप हमें गारंटी दोगे? तो दादाजी ने कहा कि सबसे पहली बात, तुम्हें फेयर रेम्यूनरेशन मिलेगी, यानी कि जहां तुम नौकरी कर रहे हो उससे बेटर तुम्हें सैलरी मिलेगी। नंबर टू, तुम्हारी तनख्वाह कभी कहीं नहीं जाएगी, यानी कि तुम्हारी नौकरी भी कभी कहीं नहीं जाएगी, तुम परमानेंट रहोगे, क्योंकि तुम्हें ऐसा नहीं होगा कि नौकरी से कभी निकाल दिया जाएगा। यानी कि दूसरी बात, तुम्हारे पास फेयर रेम्यूनरेशन के साथ साथ स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर भी होगा। नंबर तीन, मैं तुम तीनों में कभी कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं करूंगा, तुम तीनों चारों को हमेशा इक्वल ट्रीट करूंगा, यानी कि जो तुम्हारे तीन ब्रदर और तुम्हारे अंदर कोई भी डिफरेंशिएशन क्रिएट नहीं करूंगा, इक्विटी रहेगी। तो इस तरीके से आपने देखा सात पॉइंट मेरे दादाजी ने बोले जो हमारे साथ हुए। नंबर वन, सबसे पहले दादाजी ने कहा मैं पर्सन हूं ऑर्डर एंड डिसिप्लिन का, तो नंबरिंग कर लेते हैं साथ के साथ। सबसे पहले दादाजी ने कहा कि मैं पर्सन हूं ऑर्डर एंड डिसिप्लिन का, तो पहली बात ऑर्डर, नंबर टू डिसिप्लिन। फिर दादाजी ने कहा तुम दो बातों की मुझे गारंटी दे दो। कौन कौन सी दो बातें उन्होंने मांगी? टीम स्पिरिट होनी चाहिए। नंबर तीन एस्पिरिट डी कॉप, जिसे हम कहते हैं team spirit. Number four, stability of subordination of individual interest to general interest. तुम अपने इंटरेस्ट को भूलकर ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट में काम करोगे। Subordination of individual interest to general interest, मतलब तुम्हें अपना इंटरेस्ट भूलना है और किसके इंटरेस्ट में काम करना है? ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट में। फिर दादाजी ने तीन बातों की गारंटी दी, फेयर रेम्यूनरेशन दूंगा, नंबर पांच fair remuneration of employees, number छह, नंबर छह है हमारे पास स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर, और नंबर सात है हमारे पास इक्विटी। तो इस तरीके से सात पॉइंट खत्म होते हैं। तो चौदह में से सात पॉइंट अभी तक आप देख चुके हो। सबसे पहले मेरे दादाजी ने कहा मैं पर्सन हूं ऑर्डर एंड डिसिप्लिन का, दो बातों की तुम मुझे गारंटी दोगे, क्या? कि तुम लोग टीम स्पिरिट में काम करोगे और अपने इंटरेस्ट को भूलकर ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट में काम करोगे। तीन बातों की मैं तुम्हें गारंटी दूंगा, फेयर रेम्यूनरेशन मिलेगी, स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर मिलेगा और मैं तुम चारों में कोई भी डिफरेंशिएशन क्रिएट नहीं करूंगा, यानी कि इक्विटी होगी। इसके बाद दादाजी ने इनिशिएटिव लिया और बिजनेस को स्टार्ट किया।
तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास एट्थ पॉइंट, इनिशिएटिव। दादाजी ने इनिशिएटिव लिया और बिजनेस को स्टार्ट किया और दादाजी ने क्या किया, एक स्केलर चेन बनाई। स्केलर चेन कुछ इस तरीके से बनाई जिसके अंदर सबसे ऊपर हमारे दादाजी हो गए, फिर मेरे डैडी वगैरह हो गए, डैडी, ताऊजी, चाचा जी, और उसके बाद में हम लोग आ गए, फिर हमारे बच्चे आ गए। यानी कि चीजें सारी की सारी इस ऑर्डर में चलेंगी, ऐसे और इस तरीके से। लेकिन दादाजी ने एक बात उनको और कही कि तुम चाहो तो कभी आपस में कम्युनिकेट डायरेक्टली कर सकते हो सेम लेवल पे। इसको कहते हैं गैंग प्लैंक। गैंग प्लैंक। तो दादाजी ने इनिशिएटिव लिया और बिजनेस शुरू किया। फिर दादाजी ने क्या किया, स्केलर चेन बनाई और फिर काम को क्या किया, डिवाइड किया। नंबर टेन पॉइंट आ गया हमारा डिवीजन ऑफ वर्क। काम को जैसा डिवाइड किया वैसी ही अथॉरिटी दी और वैसी क्या दी, रिस्पॉन्सिबिलिटी दी। नंबर ग्यारह, फिर दादाजी ने कुछ काम सेंट्रलाइज किए और कुछ काम क्या किए, डिसेंट्रलाइज किए। यानी कुछ काम का डिसीजन दादाजी लेंगे और कुछ काम आगे डैडी वगैरह और हम लोग ले सकते हैं। छोटे मोटे डिसीजन हमें लेने की पावर दे दी गई। तो इसको कहते हैं सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन। पूरे बिजनेस में unity of command, unity of direction मेरे दादाजी का था। तो इस तरीके से हमारे चौदह पॉइंट कवर होते हैं। मैं एक बार दोबारा से पूरी पूरी स्टोरी आपको दोबारा से बताता हूं और आपने इसी तरीके से याद करनी है। तो सबसे पहली पॉइंट, मेरे दादाजी कैसे पर्सन थे, ऑर्डर एंड डिसिप्लिन के। भाइयों को बुलाया और कहा, दो बातें उनसे कही कि तुम्हें दो बातों की गारंटी देनी पड़ेगी, मैं तुम्हें तीन बातों की गारंटी दूंगा। कौन सी दो बातें? कि तुम सब लोग टीम में काम करोगे और नंबर टू, अपने इंटरेस्ट को भूलकर ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट में काम करोगे। तीन बातों की मैं तुम्हें गारंटी देता हूं, फेयर रेम्यूनरेशन मिलेगी, स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर मिलेगा, मतलब जॉब पक्की रहेगी, और मैं तुम चारों भाइयों को इक्वल ट्रीट करूंगा। इस तरीके से दादाजी ने बिजनेस के स्टार्ट करने का इनिशिएटिव लिया। उन्होंने अपने पास एक स्केलर चेन बनाई जिसके सबसे ऊपर दादाजी हो गए, फिर मेरे डैडी वगैरह हो गए, फिर हम लोग हो गए, फिर हमारे बच्चे हो गए। इस तरीके एक स्केलर चेन बनाई और फिर उन्होंने क्या किया, काम को डिवाइड किया। काम को डिवाइड करने के बाद उन्होंने कुछ अथॉरिटी दी और रिस्पॉन्सिबिलिटी दी। नेक्स्ट उन्होंने क्या किया, कुछ काम सेंट्रलाइज किए, कुछ काम डिसेंट्रलाइज किए, और उसके बाद दादाजी के पास unity of command, unity of direction total मेरे दादाजी के थ्रू होता था। इस तरीके से आप लोगों ने देखा चौदह पॉइंट आपके फेयोल के प्रिंसिपल के कवर अप होते हैं। इस चैप्टर के अंदर जब हमारे पास ये चौदह पॉइंट आपको याद होते हैं तो आपको रिकॉल करना आपके लिए आसान हो जाएगा। लेकिन बच्चों, ये जो मैंने अभी आपको चौदह पॉइंट बताए हैं, इन फोर्टीन पॉइंट्स के अंदर एक छोटा सा इश्यू आता है। यहां पर जो पॉइंट्स आपको किताब के अंदर दिए गए हैं उसके दो तीन जगह पर कुछ छोटी सी मिस्टेक मुझे नजर आती है जो इवन एनसीईआरटी में भी गलत लिखा हुआ।
किताब के अंदर भी पॉइंट लिखा हुआ है रेम्यूनरेशन ऑफ एम्प्लॉइज, लेकिन कहीं पर भी उसने एम्प्लॉइज की रेम्यूनरेशन को एक्सप्लेन नहीं किया हुआ। उसने रेम्यूनरेशन ऑफ एम्प्लॉइज की बजाय फेयर रेम्यूनरेशन को एक्सप्लेन किया हुआ है कि employees should be given fair remuneration, that means just and equitable to both employer and employee. तो एक तो इस पॉइंट के अंदर आप लोग रेम्यूनरेशन ऑफ एम्प्लॉइज की बजाय लिखोगे फेयर रेम्यूनरेशन। नंबर टू, जहां पर मुझे थोड़ी गलती लगती है वो लगती है अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी में। कहीं पर भी उसने खाली अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं किया हुआ। फेयोल के प्रिंसिपल के अंदर ग्यारहवां पॉइंट जो है हमारे पास अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसकी जगह पे होना चाहिए parity between authority and responsibility, parity between authority and responsibility. ये हमारा रियल पॉइंट है, क्योंकि जो एक्सप्लेन किया गया है वो अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं किया गया। इवन किताब के अंदर आप लोग एनसीईआरटी की बुक देख सकते हो, वहां पर parity between authority and responsibility को एक्सप्लेन किया गया है। क्या मतलब है parity between authority and responsibility का? पेरिटी का मतलब there must be समानता होनी चाहिए, मतलब इक्वालिटी होनी चाहिए अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी में। जितनी हमें पावर देनी चाहिए उतनी ही क्या देनी चाहिए, responsibility. Neither the authority should be more nor the responsibility should be more than authority. अगर अथॉरिटी ज्यादा है और रिस्पॉन्सिबिलिटी कम है तो यहां पर अथॉरिटी का क्या होगा, मिसयूज होगा। लेकिन अगर अथॉरिटी कम है और रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा है तो काम कंप्लीट हो ही नहीं पाएगा। तो यहां पर एक दूसरी जगह पर जो मुझे गलती थोड़ी सी लगती है वहां पर है parity between authority and responsibility. और तीसरा पॉइंट जहां पर मुझे लगता है थोड़ी सी गलती है पॉइंट की हेडिंग के अंदर, वो है सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन में। बारहवां पॉइंट हमारे पास जो सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन है, यहां पर होना चाहिए balance between, balance between centralisation and decentralisation. That means कहीं पर भी उसने टॉपिक के अंदर आपको सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन को एक्सप्लेन नहीं किया हुआ, उसने एक्सप्लेन किया है balance between centralisation and decentralisation, यानी कि मैनेजमेंट को कुछ काम सेंट्रलाइज करने चाहिए, मतलब उनके डिसीजन मैनेजमेंट को अपने हाथ में रखने चाहिए, जबकि कुछ काम क्या करने चाहिए, डिसेंट्रलाइज करने चाहिए, यानी कि उनके डिसीजन मेकिंग की पावर नीचे देनी चाहिए। जो रूटीन नेचर के, डेली नेचर के काम है उनको कंपनी को क्या कर देना चाहिए, डिसेंट्रलाइज कर देना चाहिए। यानी कहने का मतलब है कि यहां पर सेंट्रलाइजेशन डिसेंट्रलाइजेशन के बजाय कंपनी को क्या करना चाहिए, बैलेंस मेंटेन करना चाहिए सेंट्रलाइजेशन में और डिसेंट्रलाइजेशन में, ताकि हमारी ऑर्गेनाइजेशन स्मूथली रन कर सके। तो इस तरह से आपके चौदह पॉइंट कवर होते हैं। आज इस टॉपिक को पढ़ाते वक्त मैं आप लोगों से एक बात और कहना चाहता हूं, वो देखते हैं। इवन आप अपनी क्लास में जाकर किसी भी बच्चे से पूछो PRINCIPLES OF MANAGEMENT का मतलब क्या होता है, 90% बच्चा PRINCIPLES OF MANAGEMENT को एक्सप्लेन करते हुए बताता है मैनेजमेंट के सिद्धांत, मैनेजमेंट को जरूरी चीज। तो यहाँ पर, यहाँ पर हमारे रूल्स एंड रेगुलेशन, गाइडलाइंस या सिद्धांतों की बात करते हैं, जबकि बच्चे किसी भी तरीके से PRINCIPLES OF MANAGEMENT के पॉइंट को पढ़ नहीं पाते। तो मैं आज आपको बताता हूँ, आपको जब कभी किसी भी बुक के अंदर, चाहे वो अकाउंट्स की बुक हो, चाहे वो बिजनेस स्टडीज की बुक हो या किसी और चीज की बुक हो, इकोनॉमिक्स की, आपको उसके अंदर एक बात का ध्यान रखना, PRINCIPLES OF MANAGEMENT का मतलब क्या है, what is the meaning of principles. Principles का मतलब जिस चीज के प्रिंसिपल्स आपको पूछ रहा है उसको अच्छा बनाने के तरीके। दैट मींस अगर आपसे कहता है what do you mean by PRINCIPLES OF MANAGEMENT, तो मैनेजमेंट को अच्छा बनाने का क्या तरीका है। अब आप पढ़ के देखो तो आपको हर पॉइंट बहुत इजीली समझ में आएगा। जैसे कि अगर मैं चाहता हूँ मेरी मैनेजमेंट बहुत अच्छी हो तो मुझे डिवीजन ऑफ वर्क करना चाहिए, यानी कि मुझे काम को डिवाइड कर देना चाहिए। अगर मुझसे कोई पूछे PRINCIPLES OF MANAGEMENT next principle क्या है या मैनेजमेंट को अच्छा बनाने का क्या तरीका है, तो मैंने कहा अगर मैं चाहता हूँ मेरी मैनेजमेंट बहुत अच्छी हो तो यानी मुझे बैलेंस मेंटेन करना चाहिए अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी में। अगर कोई मुझे कहता है मैनेजमेंट को अच्छा बनाने का और क्या तरीका है, तो मैंने कहा मैनेजमेंट को अच्छा बनाने का तरीका है the discipline should be maintained in the organisation. अगर कोई मुझसे कहता है कि मैनेजमेंट को अच्छा बनाने का और क्या तरीका है, तो मैं कहता हूँ there must be unity of command, that means one person must be given order only by one person, ठीक है, there will not be conflict. तो यहाँ पर आप इस तरीके देख सकते हो, अगर आप इन 14 के 14 पॉइंट्स को रीड करते हुए बार-बार आप रिलेट करते हो कि मैनेजमेंट को अच्छा बनाने के क्या तरीके हैं, तो आप इजीली इनको समझ पाओगे और आपको पेपर में भी एक्सप्लेन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओके बेटा, तो नेक्स्ट क्लास में अब हम देखेंगे कुछ और नया चैप्टर, कुछ और नए पॉइंट्स जिनको याद करने का कोई एक और आसान सा तरीका मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊँगा। Thank you.